अरे दोस्तों, स्वागत है आपका एस्पिरेंट्स में। एंड देखिए, डिजिटल बिट मुद्रा और बिटकॉइन से संबंधित एक रिपोर्ट जारी किया गया था अंकटाड से। ओके, तो यहाँ पे हम इस अंकटाड की रिपोर्ट के बारे में थोड़ा देखेंगे और भारत से संबंधित जो भी डिजिटल मुद्रा का जो फिलहाल गतिविधियाँ हैं उन पे थोड़ी चर्चा की गई है। बताया गया है कितना विकास कर लिया है भारत ने डिजिटल जो मुद्रा होती है उसमें, और किस प्रकार से बिटकॉइन जैसी चीज़ें भारत को प्रभावित कर रही हैं और अन्य देश जो विकासशील देश हैं खासकर उनके संदर्भ में यहाँ पे चर्चा की गई है। तो फिलहाल देख लेते हैं रिपोर्ट के बारे में। ओके, और आगे इनके बारे में और भी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे देख लीजिए, वर्ष 2021 का यहाँ पे डेटा दिया जा रहा है। कहा गया कि सात प्रतिशत से अधिक भारतीय जो हैं उनके पास cryptocurrency के रूप में डिजिटल मुद्रा है। ओके, यानी कि सात परसेंट लोग, यानी कि सात करोड़ से भी ज़्यादा, इसको अगर हम परसेंटेज में निकालने के करीब हो जाएगा आठ या नौ करोड़ के आसपास लोग ऐसे हो गए हैं फिलहाल भारत में जिनके पास डिजिटल मुद्रा हो गया है। ये सब मुद्राएँ देखिए, एक तो वेबसाइट के माध्यम से और उसके अलावा अगर आप प्ले स्टोर पे जाएंगे बहुत सारे ऐप हैं आपके पास जिसको आप डाउनलोड करके आप डिजिटल करेंसी खरीद सकते हैं, सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, इस प्रकार से। तो इनकी टोटल संख्या बताई गई है कि भारत में सात प्रतिशत के आसपास ये पहुंच गया है। जो कि भारत एक विकासशील देश है, इसलिए ये जो संख्या है बहुत बड़ी मात्रा में मानी जाती है। जनसंख्या के अलावा इसको अगर और डिवाइड किया जाए तो जो टॉप ट्वेंटी देश हैं इस मामले में, उसमें भारत सातवें स्थान पर पहुंच गया है। तो देखिए, अगर आप आंसर राइटिंग कर रहे हैं कभी भी, ये टेक्नोलॉजी का पार्ट है, उसके अलावा सोशल जस्टिस में भी ये सब चीज़ें आ सकती हैं। तो अगर आप आंसर राइटिंग में इन सब चीज़ों की थोड़ी सी उल्लेख कर दें तो काफ़ी अच्छा आंसर राइटिंग माना जाएगा उसको। ठीक है, इन सात प्रतिशत और ये UNCTAD के रिपोर्ट के बारे में भी आप अगर डिस्कस करेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। खासकर भूमिका लिखते समय इसको आप चर्चा में ज़रूर लाएं। ओके, उसके अलावा यहाँ पे पंद्रह विकासशील जो देश हैं वो टॉप ट्वेंटी देशों में शामिल हो गए हैं। यानी कि अगर सिर्फ पांच ऐसे देश हैं जो विकसित देश हैं, टॉप ट्वेंटी अगर अर्थव्यवस्था देखें हैं जिनमें cryptocurrency का प्रचलन है, उसमें पंद्रह ऐसी अर्थव्यवस्था हैं जो विकासशील अर्थव्यवस्था है। यूक्रेन इस मामले में नंबर वन पे चल रहा है। अब यूक्रेन इस समय नंबर वन क्यों है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है। रूस के साथ देखिए यूक्रेन का बहुत ज़्यादा युद्ध चल रहा है और इसी मामले में पूरे यूरोपियन कंट्री से और अमेरिका से हमने देखा कि डिजिटल करेंसी में यूक्रेन को मदद भेजा जा रहा है। ओके, digital currency में, बिटकॉइन में, एथेरियम में, इन चीज़ों में यूक्रेन को बहुत ज़्यादा मदद भेजा जा रहा है उन देशों से, इसीलिए ये इस समय नंबर वन पे पहुंच गया है। रूस इस मामले में दूसरे नंबर पे है, वेनेजुएला तीसरे नंबर पे है। इसने देखिए, वेनेजुएला ने क्या किया था आपको याद होगा, इसने लीगल टेंडर बना दिया था बिटकॉइन को। ओके, सिर्फ बिटकॉइन को ध्यान रखिएगा, इसके अलावा बहुत सारी डिजिटल मुद्राएँ हैं, सबको नहीं बनाया था। उसके बाद तीसरे नंबर पे आ जा रहा है, चौथे नंबर पे आ रहा है आपका सिंगापुर, उसके बाद केन्या का नंबर है और अमेरिका का नंबर, इसके बाद आ जाएगा आपका इंडिया, आपका और हमारा इंडिया, अमृत महोत्सव मना रहे हैं हम। ओके, तो सातवें नंबर पे है भारत फिलहाल। अब देखिए यहाँ पे अगर हम विकासशील देशों को यहीं पे जोड़ लें तो सिर्फ देखिए अब यूक्रेन हो गया आपका विकासशील देश एक, वेनेजुएला हो गया, सिंगापुर विकसित हो गया मान लीजिए, केन्या यहाँ पे भी एक विकासशील देखो हो गया। तो टॉप में ही हम देख लेते हैं एक दो तीन चार देश यहीं पे हो गए। cryptocurrency का वैश्विक उपयोग जो है वो लगातार से बढ़ रहा है। इससे संबंधित अभी फ़िलहाल मुद्दे क्या हैं जो आपको हमेशा याद रखना ज़रूरी है। यह देखिए सबसे ज़रूरी तो ये एक अस्थिर वित्तीय संपत्ति है, यानी इसकी कोई स्टेबिलिटी नहीं है, प्रेषण की सुविधा प्रदान करता है और सामाजिक जोखिम इसका बहुत ज़्यादा है। ठीक है, अगर मान लीजिए कि आपने आप एक ऐप डाउनलोड किए और उस ऐप में आपने पाँच सौ रुपये का बिटकॉइन खरीद लिया, अब वो आपके ऐप में पड़ा रहेगा। अब ऐप क्या करेगा, आपकी तरफ से उस कंपनी से बिटकॉइन से आ, किसी जो आ, फिर देखिए बिटकॉइन का तो माइनिंग चलता है तो कोई कंपनी नहीं है जो माइनिंग करते हैं उन लोगों से वो ऐप क्या करेगा, कांटेक्ट करेगा कि ये हमारा ग्राहक जो है वो पाँच सौ रुपये का बिटकॉइन खरीदना चाहता है, तो ये माइनिंग करने वाले लोग उसको पाँच सौ रुपये का प्रदान करेंगे जो आपके वैलेट में दिखेगा। लेकिन मान लीजिए ये माइनिंग कर रहे हैं लोग, अगर अचानक से कहीं बिटकॉइन ख़त्म हो जाए, डिजिटल ही है, कोई कोडिंग ही होता है, एल्गोरिदम पे काम करता है, तो कब क्या हो जाएगा कुछ पता नहीं। तो इसमें सामाजिक जोखिम बहुत ज़्यादा है। सामाजिक जोखिम इसलिए भी है कि अगर मान लीजिए आप ज़रूरत से ज़्यादा यहाँ पे पूंजी आप इस्तेमाल करते हैं, यहाँ इन्वेस्ट करते हैं और वो पैसा लॉस हो जाए तो आपके लिए बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। दूसरी बात यह कि ये अनियंत्रित है, विनियमित नहीं किया जा रहा है किसी भी बैंक या फिर सरकार के द्वारा, और मुद्रास्फीति के लिए इसको बचाव के रूप में भी यूज किया जाता है। हमने देखा वेनेजुएला में जिस प्रकार से मुद्रास्फीति बढ़ी थी, लोग बोरी में पैसे लेके जा रहे थे और उधर से सब्जी लेके आ रहे हैं झोले में, तो इस प्रकार की मुद्रास्फीति वहाँ पे बढ़ी हुई थी। इसके विनियमन के लिए भी इसको यूज किया जा सकता है। अस्थिर प्रणाली भी है, cryptocurrency रखना भी एक निजी जोखिम के बराबर है। ओके, कब कहाँ चला जाएगा कोई भरोसा नहीं है। मौद्रिक संप्रभुता को भी खतरा है। देखिए जो प्रचलित है पहले से ही मुद्रा, जैसे हम यूज करते हैं गांधी जी वाला नोट या फिर जो सिक्के हम यूज करते हैं, उसको थोड़ा सा खतरा होता है इन सब चीज़ों से। अब भारत में देखिए आरबीआई जो है वो डिजिटल मुद्रा लाने वाली है, तो इससे थोड़ा सा सहूलियत मिल सकती है आने वाली चीज़ों को। और भी बहुत सारे देश हैं जहाँ पे डिजिटल मुद्रा लाने का मांग किया जा रहा है लगातार से। घरेलू नीतियों पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है इसका। घरेलू संसाधन जुटाने में इस आ, समस्या आती है। जब आ, जैसे कि आप मान लीजिए कि चाहते हैं कि आपके देश में कोई निवेश करे और ऐसे डिजिटल चीज़ों पर निवेश करे तो वो थोड़ा घबराता है कि पहले से यहाँ पे cryptocurrency का बहुत ज़्यादा प्रचलन है, कहीं कोई नुकसान ना हो जाए, इन सब चीज़ों से थोड़ा सा सावधान रहना पड़ता है उसको। फिलहाल सुझाव क्या है UNCTAD की तरफ से, ये भी यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो सरकार को सबसे पहले सुझाव दिया जा रहा है कि प्रेषण की सुविधा प्रदान की जानी चाहिए। या तो देखिए थोड़ा सा इसको लिबरल किया जाए, या तो स्ट्रिक्ट कानून बनाया जाए और इसको बैन किया जाए। तो अगर सुविधा थोड़ी सी प्रेषण की सुविधा मिलेगी तो इससे ये भी पता चल पाएगा कि आप इसको थोड़ा सा लिबरल करके इसको रेगुलेट करने की कोशिश कीजिए, यानी कि मैनेज करने की कोशिश करिए। रेगुलेट देखिए एक थोड़ा सा ज़्यादा अतिवादी शब्द होता है, मैनेजमेंट थोड़ा अच्छा शब्द होता है, तो मैनेजमेंट करने की ज़रूरत है। प्रेषण की सुविधा प्रदान कीजिए, लेकिन ये भी पता चले कि कितना प्रेषण हो रहा है, यानी कि प्रेषण मतलब कि भेजा जा रहा है, ठीक है। यानी कि पता होना चाहिए कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के अकाउंट में कितना जा रहा है रुपया या फिर डिजिटल मुद्रा जो भी है कितना जा रहा है। इससे पता चलने में ये कराधान थोड़ा सा आसान हो सकेगा। उसके अलावा cryptocurrency एक्सचेंज जो हैं, डिजिटल वॉलेट जो है, विकेंद्रीकृत वित्त को विनियमित करने की ज़रूरत है। इन सब चीज़ों को ज़रूरत है, यानी कि जो ऐप हमको ये उपलब्ध करा रहे हैं उसको भी थोड़ा सा मैनेज करने की ज़रूरत है। cryptocurrency के व्यापक वित्तीय विनियमन को भी सुनिश्चित करना जरूरी है, यानी कि एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक संस्था का भी गठन हो जो इसको नियमित कर सके। डिजिटल मुद्राओं से संबंधित विज्ञापनों पर भी प्रतिबंध लगाने का ज़रूरत है, क्योंकि बहुत ज़्यादा विज्ञापन हो रहे हैं। आप ऑनलाइन ही देखेंगे, यूट्यूब खोलेंगे तो आपको लगातार से ऐड दिखने लगेगा कि यहाँ से cryptocurrency खरीदें, वहाँ से cryptocurrency खरीदें, आपने cryptocurrency नहीं खरीदा तो क्या खरीदा, ये सब चीज़ों की विज्ञापन किए जाते हैं। एक सुरक्षित और विश्वसनीय और लागत प्रभावी सार्वजनिक भुगतान प्रणाली प्रदान करना है फिलहाल टारगेट जो भारत का होना चाहिए और किसी भी अर्थव्यवस्था का होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें सुरक्षित नहीं हैं, थोड़ी सी समस्या वाली विषय है, ठीक है। डिजिटल मुद्रा के बारे में अगर हम देख लें तो आप जिसको पता होगा वो बहुत बहुत सारे लोग हैं, बहुत दिनों से पढ़ रहे हैं डिजिटल मुद्रा के बारे में, तो थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं। यह देखिए डिजिटल मुद्रा मुद्रा जो है वो क्या करती है, भुगतान की एक विधि है जो इलेक्ट्रॉनिक रूप में मौजूद होती है। यानी कि एक एक तो हो गया कि फिजिकल होता है, जैसे कि हम नोट लेके गए दुकानदार को दिए वो हमें सामान दिया, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक होगा, मोबाइल से ही ट्रांसफ़र कर दिए वहाँ पे किसी क्यू आर कोड पे। ओके, जैसे कि अभी हम लोग जाते हैं फ़ोनपे का वैलेट यूज करते हैं, तो उसी प्रकार से ये भी होगा। आने वाले समय में क्यू आर कोड बने रहेंगे जहाँ पे इसका वैलेट ऐड रहेगा दुकानदार का, और आप अपने ऐप से उसको पे कर दीजिए स्कैन करके, ठीक है। इसी प्रकार की चीज़ें चल रही हैं वेनेजुएला में, लेकिन ये उसकी मुद्रा में ना होकर ये बिटकॉइन में होता है। ओके, इसे कंप्यूटर, स्मार्टफोन और इंटर फोन और इंटरनेट के माध्यम से तकनीकी मदद से जोड़ा जाएगा, जोड़ा जाना चाहिए और स्थानांतरित किया जाना चाहिए। ओके, और किया भी जाता है। भौतिक मुद्रा के समान ही होता है, लेकिन सीमाहीन हस्तांतरण होता है। बहुत ज़्यादा भी लेन देन इसके माध्यम से किया जा सकता है। अभी फ़िलहाल हम देखें तो यूक्रेन में जो भेजा जाता है बहुत ज़्यादा अमाउंट भी कुछ लोगों के द्वारा भेजा गया है और उसकी मदद की जा रही है रूस से लड़ाई करने में। डिजिटल करेंसी का digital money या फिर साइबर कैश के रूप में भी जाना जाता है। भौतिक मुद्राओं जैसे कि बैंक नोट और ढाले हुए सिक्के जो होते हैं, जिसका अर्थ है कि उनकी एक निश्चित विशेषता और प्रकार होती है, लेकिन इसका कोई निश्चित विशेषता नहीं होती। अभी इसकी विशेषताएँ अगर हम देख लें तो डिजिटल मुद्राओं को केंद्र के तौर पर केंद्रित किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा अच्छे कानून बनाने पड़ेंगे। सभी लोग फ़िलहाल नज़र में बिटकॉइन और इस प्रकार की डिजिटल मुद्राएँ ही हैं। फिएट मुद्रा क्या होती है इसके बारे में भी जान लीजिए थोड़ा सा कि यह एक भौतिक मुद्रा, भौतिक रूप में मौजूद मुद्रा होती है और इसको केंद्रीय बैंक द्वारा सरकारी एजेंसियों द्वारा बनाया जाता है। जिस प्रकार से अगर हम उदाहरण देखें तो डॉलर, डॉलर को फिएट मुद्रा भी कहा जाएगा, या फिर भारत की करेंसी जो हो गई, ठीक है, या फिर यूरो हो गया, इस प्रकार की करेंसी जो है उसको फिएट मुद्रा कहा जाता है। इसके, इसमें क्या किया जाता है कि देखिए कुछ मुद्राएँ ऐसी होती हैं जिनके पीछे सरकार कुछ सिक्योरिटी रखती है, यानी कि सोने चांदी या प्रतिभूतियों को रख देती है। लेकिन कुछ मुद्राएँ ऐसी होती हैं जो सिर्फ नोट होते हैं या और सिक्के होते हैं। सिक्के का भी देखिए जो वैल्यू होगा, जो एक रुपये का सिक्के का वैल्यू है वो एक रुपये के बराबर नहीं होगा, लेकिन क्योंकि वो किस धातु से बना है ये आपको पता है कि वो स्टील का बना हुआ होता है, अन्य अन्य धातुओं के बने होते हैं। लेकिन सोने का सिक्का अगर देखेंगे आप छोटा सा ही होगा, लेकिन उस सिक्के से कितना ज़्यादा वैल्यू निकल आता है। आप उसको बेचने जाएंगे बहुत सारा रुपया आपको मिलेगा। लेकिन स्टील का सिक्का जो होगा, जितना उसकी, उसका भार होगा उतना भी उसकी वैल्यू नहीं होती है। तो इसी प्रकार की कुछ मुद्राएं होती है, जैसे नोट होता है, नोट निर्गमन जब करता है तो आरबीआई उसके पीछे कभी-कभी कुछ रुपया होता है, कभी कुछ नहीं होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे बहुत ज़्यादा अगर नुकसान भी हो सकता है अगर ये मुद्राएं अचानक से प्रचलित होने बंद हो जाएँ तो। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि प्रमुख cryptocurrency जैसे कि bitcoin, ethereum वगैरह हो गए, ये इसको विकेंद्रीकृत डिजिटल मुद्रा के उदाहरण है, ठीक है। यानी इस पे किसी का नियंत्रण नहीं है, विकेंद्रीकृत है, कोई भी ले सकता है, कितना भी दूर जा सकता है, कुछ भी किया जा सकता है इसके माध्यम से। अभी फ़िलहाल देखें प्रकार कितने प्रकार के, तो एक तो cryptocurrency होती है, सबको पता है, नेटवर्क के माध्यम से लेन देन किया जाता है एंड सत्यापित करने हेतु क्रिप्टोग्राफी का उपयोग करती हैं एक दूसरे को। और क्रिप्टोग्राफी का होता है का उपयोग ऐसी मुद्राओं के निर्माण को प्रबंधित और नियंत्रित करने के लिए भी किया जाता है, जैसे बिटकॉइन और इथेरियम।
आगे एक और आभासी मुद्रा है, इसको भी जान लीजिए। आभासी मुद्राएं डेवलपर्स की प्रक्रिया, आपने कभी अगर उदाहरण के तौर पे समझे तो बहुत आसान हो जाएगा। आपने कभी फ्लिपकार्ट यूज किया होगा, फ्लिपकार्ट पे आप देखते हैं कि कभी-कभी आपको टोकन मिलता है, तो ये उसी प्रकार की आभासी मुद्राएं होती हैं, किसी के द्वारा बनाई जाती हैं और थोड़ी सीमित मात्रा में यूज की जाती हैं। यानी कि हर जगह आप इसको, ऐसा नहीं है कि आप फ्लिपकार्ट से बिटकॉइन लेके आप अमेजन पे जाके शॉपिंग नहीं कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट का जो कॉइन है वो फ्लिपकार्ट पे ही यूज़ हो सकता है। इस प्रकार की चीज़ें एक नियंत्रित और नियमित क्षेत्र में ही यूज की जाती हैं। उसके अलावा सेंट्रल बैंक की डिजिटल मुद्राएं भी होती हैं, जैसे कि अभी फ़िलहाल इंग्लैंड, स्वीडन और उरुग्वे जैसे देश कुछ हैं जो इसको लॉन्च करने के मूड में हैं, और इसको सेंट्रल केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्राएं भी कहा जाएगा। एंड फीएट मुद्रा का पूरक या प्रतिस्थापक होगा। फीएट मुद्रा मैंने बताया कि नोट या फिर सिक्के होते हैं, उसी का ये प्रतिपूरक होगा। यानी कि आपके वैलेट में आप बैंक से चाहिए मांग लेंगे, आपका मान लीजिए एस बी आई में आपका अकाउंट है और आप चाहते हैं कि आप आपका दस हज़ार रुपये मान लीजिए एस बी आई में है, ठीक है, आप चाहते हैं पाँच हज़ार रुपये का आपको digital currency मिल जाए, तो आप एस बी आई से पाँच हज़ार का digital currency खरीद लीजिए और ये आपका यहाँ से अकाउंट से पाँच हज़ार रुपये कट जाएगा। अब उस digital currency को आप जहाँ मन करे यूज कर सकते हैं। ओके, तो ये कुछ डिजिटल मुद्राएं भी हैं। इनको अभी देखिए आर बी आई प्लान बना रहा है कि इस साल डिजिटल मुद्रा लॉन्च की जाएगी। देखिए अभी आने वाले समय में पता चलेगा वो इसके क्या-क्या उपयोग होंगे और क्या विशेषताएं होंगी उसकी।